नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के sociology यानी कि समाजशास्त्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर के बारे में, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए पूरी तरह हेल्पफुल है और सारे टॉप लेवल के क्वेश्चन है। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि आपको इस वीडियो के जो क्वेश्चन बताने वाला है उसमें से कई क्वेश्चन आपके जब आपका परीक्षा होगी तो उसमें देखने को मिलेंगे। हालांकि कुछ यूनिवर्सिटी को कॉलेज के जो छात्र उनकी परीक्षाएं कल ही होने वाली है, जैसे कि कानपुर यूनिवर्सिटी की जो परीक्षा sociology को कल होने वाली, तो वीडियो जरूर ध्यान से देखेंगे। हालांकि जो अन्य यूनिवर्सिटी के छात्र उनकी भी परीक्षाएं होंगी तो वो भी वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे। इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन होने वाले सारे ऑब्जेक्टिव बेस के होने वाले, क्योंकि कई यूनिवर्सिटी ऐसे जो बहुविकल्पीय वाले क्वेश्चन का पैटर्न अपना रही है, यानी कि ओएमआर सीट पर परीक्षाएं कराएंगी, ठीक है। तो उनके लिए वीडियो इंपॉर्टेंट, क्योंकि सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव बेस के हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि प्रतिलोम विवाह क्या है। तो आपको ऑप्शन इसमें मिल जाएंगे, जो राइट होगा उसे आप लोगों को मार्कशीट में गोला करना होगा। नंबर एक है, यानी कि ए नंबर, जब पुरुष पत्नी को खरीदता है तब प्रतिलोम विवाह कहते हैं। कुछ वर्ड है जो टाइप करने में मिस हो गए हैं, उसे मैं समझा दूंगा आप लोगों को, आप लोग समझ भी लीजिएगा कि मैं गलती से हो जाते हैं, ठीक, कुछ वर्ड टाइप करने में मिस। दूसरा बी नंबर है कि जब एक स्त्री बिना विवाह के किसी पुरुष के साथ रहती है। दूसरा है ऊंची जात की स्त्री जब निम्न जात के पुरुष से विवाह करती है, या फिर डी नंबर है जब ऊंची जात का पुरुष नीची जात की स्त्री से विवाह करता है। तो प्रतिलोम विवाह उसे कहते हैं जब ऊंची जात की स्त्री जब निम्न जात के पुरुष से विवाह करती है तो उसे प्रतिलोम विवाह कहते हैं। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने के बहुत सारे चांसेस हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नांकित में से किसे विवाह का उद्देश्य कहा जाएगा? बच्चों के जन्म की वैध व्यवस्था करने को, परिवार की स्थापना करने को, यौन संतुष्टि की संस्थात्मक प्राप्त करने के लिए, या फिर उपयुक्त में से सभी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, निम्न में से जो विवाह का उद्देश्य कहा जाएगा उसे कहा जाएगा उपयुक्त में से सभी, यानी कि ये सभी होने चाहिए, ठीक है, ठीक है, उपयुक्त में से सभी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की अनेक जनजातियों में, ठीक है, पालेंड्री का प्रचलन है, पालेंड्री का क्या आशय है? चलिए समझते हैं। ऑप्शन नंबर एक मिल जाएगा पुरुष की एक से अधिक पत्नियां, बी नंबर है स्त्री के, ठीक है, स्त्री के अधिक पति, एक से अधिक पति, ठीक है, और लिखा सी नंबर कुछ स्त्रियों के कुछ पतियों में वैवाहिक संबंध, और लिखा उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भारत के अनेक ठीक है जनजातियों में ठीक है पलिएंड्री का प्रचलन है, पलिएंड्री का आशय क्या है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। जब स्त्री, ठीक है, स्त्री के एक से अधिक, ठीक है, एक से अधिक पति हो, ठीक है, तो वहाँ पर पलेंड्री का प्रचलन प्रचलन होता है, ठीक है, यानी कि ये प्रचलन जो पलेंड्री का आशय है वो एक, ठीक है, स्त्री के एक से अधिक पति से है, ठीक है, तो उसे ही कहते हैं पलेंड्री का प्रचलन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि कोई पुरुष एक समय में, ठीक है, एक समय में एक ही स्त्री से विवाह करता है परंतु तलाक के द्वारा अपनी पत्नियों को बदलता रहता है, तो यह व्यवहार क्या कहलाएगा? ध्यान दीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला ऑप्शन मिल जाएगा कि बहुपत्नीत्व विवाह कहते हैं, या फिर क्रमिक बहुपत्नीत्व विवाह कहते हैं, या फिर एक विवाह कहते हैं। डी है ऑप्शन की क्रमिक एक विवाह कहते हैं। तो जब कोई पुरुष एक समय में एक से अधिक स्त्री से विवाह करता है परंतु तलाक द्वारा अपनी पत्नियों को बदलता रहता है, तो इस व्यवहार को कहा जाएगा, यानी कि चार नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी, एक विवाह। याद रखिएगा, एक विवाह कहेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि वह कौन सी संस्था है जो बच्चों के जन्म को वैधता प्रदान करते हुए उन्हें समाज में समुचित परिस्थिति दिलाती है? तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे संस्कार, बी नंबर नातेदारी, सी नंबर विवाह और डी नंबर परिवार। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, आप लोगों को मालूम तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो संस्था है जो बच्चों को जन्म को वैधता प्रदान करते हुए उन्हें समाज में समुचित परिस्थिति दिलाती है, उसका नाम है सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि विवाह। याद रखिएगा, टॉप लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि निम्नलिखित में से विवाह को आप क्या कहेंगे? तो संस्था कहेंगे, बी नंबर धार्मिक संस्था कहेंगे, सी में सी है कि ए तथा बी दोनों कहेंगे, डी इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से विवाह विवाह को जो आप कहेंगे वो कहेंगे क्वेश्चन का राइट आंसर संस्था कहेंगे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर ए हो जाएगा, याद रखिएगा संस्था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से या निम्नांकित में से कौन विवाह का प्रकार नहीं है? एक विवाह, बहुपत्नी विवाह, समूह विवाह, इनमें से कोई नहीं। तो निम्नलिखित में से जो आप एक विवाह का प्रकार नहीं कहेंगे वो कहेंगे इनमें से कोई नहीं को, राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि विभिन्न समाजों में विवाह व्यवस्था का महत्वपूर्ण अध्ययन करने वाले शोधकर्ता हैं। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे एटकिंसन, बी नंबर है मार्डॉक, सी नंबर है टाइलर और डी नंबर है रेडक्लिफ ब्राउन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विभिन्न समाजों में विवाह का व्यवस्था का महत्वपूर्ण अध्ययन करने वाले जो शोधकर्ता हैं उनका नाम है मार्डक, ठीक है, मर्डक, ठीक है, मर्डॉक। अब सॉरी पढ़ने में थोड़ा प्रॉब्लम हो गई, ठीक है, मर्डॉक कहेंगे, बी नंबर राइट आंसर हो गया, ठीक है, सिलेक्ट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सब भाई मिलकर एक स्त्री से विवाह करते हैं तो उसे क्या कहते हैं? देखो ये क्वेश्चन समाजशास्त्र में पूछा गया, वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। हालांकि मैंने अपनी तरफ से क्वेश्चन ऐड नहीं किया गया, क्वेश्चन मना बयां समाजशास्त्र की ओर से पूछे जाते हैं, पिछले सालों में कई बार पूछे भी गए हैं, तो मैं क्वेश्चन आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, ठीक है। तो जब सब भी सब भाई मिलकर एक स्त्री से विवाह करते हैं तो उसे कहेंगे पृथक बहुपति विवाह, सहपति, ठीक है, सहपति विवाह और डी नंबर सी नंबर है देवर विवाह और डी नंबर समूह विवाह, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा टाइप करने में मिस हो गया तो आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। सहपत विवाह हो गया, ठीक है। तो ये जो चार ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से जो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि जो क्वेश्चन नंबर आपको दिया गया है कौन सा, नौ नंबर, नौ नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, भृतक बहुपति विवाह, याद रखिएगा भृतक बहुपति विवाह कहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब एक स्त्री के समय, ठीक है, जब एक स्त्री के एक समय में एक से अधिक पति होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? बहुपत, ठीक है, बहुविवाह, समूह विवाह, अंतर विवाह, बहुपति विवाह। तो जब एक स्त्री के एक समय में अधिक पति होते हैं तो उसे कहते हैं क्या? राइट आंसर जिन छात्रों को राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट करके बता देते हैं, बता सकते हैं वो। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बहुपति विवाह, ठीक है, डी नंबर, ध्यान रखिएगा बहुपति विवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से या फिर निम्नांकित में से वेस्टरमार्क के अनुसार विवाह का आदि स्वरूप क्या था? ठीक है, तो आदि स्वरूप क्या था? तो नंबर एक है एक विवाह, समूह विवाह, बहुपति विवाह, बहुपत्नी विवाह। तो निम्नांकित में से वेस्टरमार्क के अनुसार विवाह का जो आदि स्वरूप था वो वो जो था उसका जो नाम है वो है एक विवाह, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर, ठीक है, वेस्टरमार्क के अनुसार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक विवाह, ठीक है, एक विवाह ही विवाह का सच्चा स्वरूप है, ठीक है, एक विवाह ही विवाह का सच्चा स्वरूप है या फिर रहा था और रहेगा, यह कथन निम्नलिखित में से किस विद्वान का है? मार्गन का, मैकाइवर का, डेविस का, ठीक है, मेलिनोवास्की का, ठीक है, मेलिनोवास्की का। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ये जो कथन है वो, ठीक है, मेलिनोवास्की का था, याद रखिएगा D number right answer. Next question है कि बहुपति विवाह, ध्यान दीजिएगा, बहुपति विवाह एक प्रकार का संबंध है जिसमें एक स्त्री के एक समय में एक से अधिक पति होते हैं या जिसमें सब भाई एक पत्नी या पत्नियों का सम्मिलित रूप से उपभोग करते हैं, यह परिभाषा दी है। यानी कि ये जो परिभाषा है ये किसकी है? ऑप्शन आपको मिल गए हैं, मिचेल ने दी है, कापडिया ने दी है, हाब, ठीक है, हाबल ने दी है, रिवर्स ने दी है। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, कपडिया ने दी है, ठीक है, याद रखिएगा कपडिया ने ये परिभाषा दिया है। ओके, चले बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि एक स्त्री को कई पतियों के साथ विवाह बहुपति विवाह कहलाता है, यह कथन, ठीक है, या फिर या फिर परिभाषा किसने दी है? ये परिभाषा दी है किन समाजशास्त्री जी ने, ठीक है। तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, मिचेल ने, कपडिया ने, हाबल ने और रिवर्स ने। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा चौदह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, हाबल ने दी है, ठीक है, याद रखिएगा हाबल ने दी है ये परिभाषा या फिर ये पंक्ति जो भी कही है उन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक स्त्री, ध्यान दीजिएगा, एक स्त्री द्वारा एक पति के जीवित होते हुए अन्य पुरुष से विवाह, ठीक है, अन्य पुरुषों से भी विवाह करना या एक समय पर ही दो या दो से अधिक पुरुषों से विवाह करना बहुपति विवाह है, यह परिभाषा कितने दी?
मिचेल ने, कपडिया ने, सक्सेना ने, दुबे ने। तो पंद्रह नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए ने। मिचेल ने ये परिभाषा दी है कि एक स्त्री द्वारा एक पति के जीवित होते हुए भी अन्य पुरुषों से भी विवाह कर, कर या फिर एक समय पर ही दो या दो से अधिक पुरुषों के ठीक पुरुषों से विवाह करना बहुपद विवाह है, ये परिभाषा मिचेल ने दी है, याद रखिएगा मिचेल ने। देखो अलग अलग यहाँ पर बहुत सारे कंफ्यूजन क्रिएट वाले क्वेश्चन है, ठीक है। तो एक जैसे हैं तो आप लोग अलग अलग जो फिर समाजशास्त्री उनका नाम अलग अलग सम, जिस तरह क्वेश्चन है उस तरह समझ लीजिएगा, कन्फ्यूजन नहीं होगी, नहीं तो कन्फ्यूजन हो जाएगी। हो सकता है आप लोग इस क्वेश्चन में वो समाजशास्त्री का नाम सेलेक्ट कर ले, उस क्वेश्चन में उनका सेलेक्ट कर ले, तो ध्यान पे रखिएगा, ठीक है। ओके, चलिए बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि मैकाइवर, ठीक है, मैकाइवर एवं पेज ने समूह की अपनी परिभाषा में किस बात पर विशेष जोर दिया है? एक दूसरे को प्रभावित करने पर, अर्थपूर्ण उत्तेजना पर, लंबी अवधि से संचार पर, सामाजिक संबंधों पर। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, सोलह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, सामाजिक संबंधों पर, ठीक है, उन्होंने परिभाषा पर विशेष जोर दिया है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि अंतः समूह एवं बाह्य समूह के रूप में समूह का वर्गीकरण किस समाजशास्त्री ने किया है? मार्टन ने, कुले ने, ठीक है, आगबर्न ने, समनर ने। तो जो सत्रह नंबर क्वेश्चन उसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी नंबर समनर ने, ठीक है। समनर जो समाजशास्त्री हैं, ठीक है, वर्गीकरण जो किया है वो समाजशास्त्री समनर ने किया है, याद रखिएगा समनर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छुओ और जाओ के संबंध में किस समूह की विशेषता है? नंबर एक है सामाजिक, द्वितीयक, प्राथमिक, इनमें से कोई नहीं। तो छुओ और जाओ के संबंध में, ठीक है, ये जो समूह की विशेषता है, ठीक है, वो है द्वितीयक की, यानी कि द्वितीय समूह की। तो याद रखिएगा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर राइट आंसर द्वितीयक। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से सामाजिक समूह का उदाहरण है श्रमिक संघ, परिवार, पति पत्नी, परिवार। तो इस क्वेश्चन को तो राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस नंबर जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी, परिवार। निम्न में से जो सामाजिक समूह का उदाहरण है वो परिवार है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा, ठीक है, निम्न में से कौन संदर्भ का समूह है? तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे जहाज पर कार्य करने वाला अभियंता, बी नंबर है अनुविज्ञान विशारद, और सी नंबर कॉलेज जाने वाला विद्यार्थी, और डी नंबर में से कोई नहीं। तो निम्न में से जो, ठीक है, कौन संदर्भ का समूह है वो जो है उसका जो हो जाएगा वो इनमें से सभी हैं, यानी कि जहाज पर कार्य करने वाला अभियंता भी है, ठीक है, संदर्भ का समूह और अनुविज्ञान विशारद भी है, कॉलेज में पढ़ने वाला विद्यार्थी भी, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा। ओके, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि अर्ध सहभागी समूह का प्रत्यय किसने प्रतिपादित किया है? सरोकिन ने, आगबर्न ने, जिन्सबर्ग ने, मैकाइवर ने। तो अर्ध सहभागी समूह का जो प्रत्यय है वो प्रतिपादित किया है, उनका जो नाम है, ठीक है, वो है जिन्सबर्ग, ठीक है, जिन्सबर्ग, याद रखिएगा। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा इक्कीस नंबर क्वेश्चन का। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन द्वितीयक समूह नहीं है? क्लासरूम छात्र, और दो नंबर ऑप्शन है एक शहर, मजदूर यूनियन, राजनीतिक पार्टी। तो निम्न में से जो द्वितीय का समूह नहीं है, याद रखिएगा जो द्वितीय का समूह नहीं है वो क्लासरूम छात्र है, ठीक है, क्लासरूम का छात्र है, इसलिए राइट आंसर ए हो जाएगा, ये द्वितीय समूह नहीं है। ओके, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संदर्भ समूह प्रत्यय सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित किया था? संदर्भ समूह प्रत्यय, ध्यान दीजिएगा, संदर्भ समूह प्रत्यय सर्वप्रथम किसने प्रतिपादित, ठीक है, प्रतिपादित किया था? तो ऑप्शन मिल जाएंगे आलपोर्ट, सोरोकिन, हाइमन, मर्टन, ये सब सारे जो ऑप्शन दिए गए हैं ये सारे समाजशास्त्री हैं, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हाइमन ने, याद रखिएगा, संदर्भ समूह प्रत्यय प्रतिपादित किया है हाइमन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन, ठीक है, जनजाति, राज्य एवं राष्ट्र को किस प्रकार के समूह के अंतर्गत रखा जाएगा? प्राथमिक समूह में, ठीक है, दूसरा है संदर्भ समूह में, क्षेत्रीय समूह में, अस्थायी समूह में। याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जनजाति, राज्य एवं राष्ट्र को जो समूह में रखा जाएगा उसका जो नाम है वो है क्षेत्रीय समूह, याद रखिएगा क्षेत्रीय समूह। सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, चौबीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा, क्षेत्रीय समूह में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संदर्भ समूह का मुख्य आधार है, ऑप्शन मिल जाएंगे वैयक्तिक, ठीक है, वैयक्तिक संबंध, और बी नंबर है आकार, सी नंबर संबंधों में घनिष्ठता, और डी नंबर सदस्य बनाने की आकांक्षा। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस नंबर जो क्वेश्चन है, ठीक है, उसका जो राइट आंसर हो जाएगा संदर्भ समूह का मुख्य आधार है सदस्य बनाने की आकांक्षा, याद रखिएगा डी नंबर राइट आंसर होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पशु समाज में चींटियों की, ध्यान दीजिएगा, पशु समाज में चींटियों के अतिरिक्त किसमें श्रम विभाजन एवं, ठीक है, विशेषी, ध्यान दीजिएगा, विशेषीकरण पाया जाता है? तो मधुमक्खी में, बंदर में, कौवा में, कछुआ में। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा यानी कि छप्पन छब्बीस नंबर जो क्वेश्चन है उसका राइट आंसर हो जाएगा मधुमक्खी, ठीक है। चींटियों के अलावा श्रम विभाजन में एवं विशेषीकरण जो पाया जाता है वो मधुमक्खी में पाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जिस समूह के सामाजिक प्रतिमान वंशानुक्रम के आधार, ठीक है, वंशानुक्रम के द्वारा निर्धारित होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ध्यान दीजिएगा, फिर से क्वेश्चन पढ़िए कि जिस समूह के सामाजिक प्रतिमान वंशानुक्रम के आधार, ठीक है, वंशानुक्रम के द्वारा निर्धारित होते हैं उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन मिल जाएगा जैविक सामूहिक प्रतिमान, ठीक है, अनुवांशिक प्रतिमान, जैविक सामाजिक प्रतिमान, जैविक प्रतिमान। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जो क्वेश्चन नंबर है, ठीक है, यानी कि सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा सी नंबर, यानी कि जैविक सामाजिक प्रतिमान, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामुदायिक समूह की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं हैं? सामुदायिक समूह की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता है, विशेषताएं हैं? ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है।
तो ऑप्शन मिल जाएंगे जनसंख्या, हम की भावना, सी नंबर है निश्चित क्षेत्र और डी नंबर है इनमें से सभी। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। जनसंख्या भी है, हम की भावना भी है, निश्चित क्षेत्र भी है, तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी हो जाएगा, इनमें से सभी। याद रखिएगा इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि निम्न में से प्राथमिक समूह का चयन कीजिए। तो प्राथमिक समूह इसमें से का क्या है? ऑप्शन है ग्राम, मित्र मंडली, राष्ट्र, श्रमिक संघ। तो जो प्राथमिक समूह है, ठीक है, वो उसका जो नाम है वो याद रखिएगा आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मित्र मंडली, ठीक है। प्राथमिक समूह का जो चयन करना है वो है मित्र मंडली। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समुदाय के लिए किस बात का होना आवश्यक है? तो समुदाय के लिए कौन सी बात का होना आवश्यक है? निम्न में से ऑप्शन मिल गए हैं, निश्चित क्षेत्र या भूभाग, निश्चित संख्या, या फिर सी नंबर है, ठीक है, अवैयक्तिक लोग, और डी नंबर इनमें से सभी। तीस नंबर जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा ए नंबर, निश्चित क्षेत्र या भूभाग। याद रखिएगा समुदाय के लिए किस बात का होना आवश्यक है, वो उस बात का होना आवश्यक है, निश्चित क्षेत्र एवं भूभाग का होना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से बताइए कि कौन समुदाय है? कस्बा, केंद्रीय लोक सेवा आयोग, क्रिकेट टीम, कॉलेज का छात्रावास। तो निम्न में से जो ठीक है, समुदाय कौन है? तो मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा जो हो जाएगा निम्न में से जो समुदाय कौन सा है, ठीक है, वो है कस्बा, इसलिए राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे हम ए नंबर। याद रखिएगा समुदाय, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो आप लोग उसमें जो ऑप्शन मिलेगा कस्बा ज़रूर मिलेगा, तो कस्बा सेलेक्ट करिएगा। बहुत सारे अलग अलग ऑप्शन हो सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजनैतिक संस्थाओं को समझने की कुंजी है नेतृत्व, सत्ता, राजनीतिक दल की अवधारणा, और डी नंबर है वोट की अवधारणा। तो राजनीतिक संस्थाओं को समझने की जो कुंजी है, याद रखिएगा, वो है राजनीतिक दल की अवधारणा। याद रखिएगा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, राजनीतिक दल की अवधारणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैमिन साफ्ट को निम्न में से किस रूप में पहचाना जाता है? समाज, क्षेत्र, समुदाय, पड़ोस। तो जैमिन साफ्ट को निम्न में से जो किस रूप में पहना जा, जो पहचाना जाता है उसका जो नाम है वो है समुदाय। राइट आंसर सेलेक्ट करेंगे सी नंबर, समुदाय से पहचाना जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समित समुदाय नहीं बल्कि समुदाय के अंतर्गत एक संगठन है, यह कथन किस समाजशास्त्री का है? कुले का, होमन्स का, ठीक है, मोरिस गिन्सबर्ग का, मैकाइवर एवं पेज का। तो इसमें जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सीमित समुदाय नहीं बल्कि समुदाय के अंतर्गत एक संगठन, ये कथन जो है वो मैकाइवर एवं पेज का, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर। याद रखिएगा मैकाइवर पेज का ये कथन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि घोष तथा ग्राम इन दो प्रकार के गांव का उल्लेख भारतीय इतिहास के किस युग से में मिलता है? तो मध्य युग में, वैदिक युग में, अंग्रेजों, ठीक है, के शासन में, या फिर धर्मशास्त्र युग में। तो इसमें जो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा घोष तथा ग्राम, इन दोनों प्रकार के जो गांव का उल्लेख है जो भारतीय इतिहास में जो मिलता है वो धर्मशास्त्र युग में मिलता है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, यानी कि समाजशास्त्र युग। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल है। दोस्तों और भी क्वेश्चन है समाजशास्त्र से जुड़े, लेकिन काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है, आप लोग बोर भी हो रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम जो बाकी के क्वेश्चन बचे हैं वो हम आपको अगले क्वेश्चन में, अगले वीडियो में क्वेश्चन आंसर दोनों बताएंगे। तो आप लोग ये जितने क्वेश्चन मैंने बताए दो तीन चार बार आप लोग वीडियो को फिर से देख लीजिएगा, क्वेश्चन समझ लीजिएगा पूरी तरह, गारंटी के साथ कह सकता हूँ आपको काफ़ी मदद मिलेगी। और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा सबसे पहले, ठीक है। Telegram चैनल का लिंक है उस पर भी ज्वाइन हो जाइए, सबसे पहले अपडेट या कुछ भी जानकारी होती है उस पर भी प्रोवाइड की जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।